नमस्कार दोस्तों पहाड़ी आयरवेदिक में आपका स्वागत है दोस्तों आज मैं आप लोग सामने जो पेड़ लेकर आया हूँ इस पेड़ को कदम के नाम से जाना जाता है आज मैं आपको इसी कदम के फल के फाइदों के बारे में बताऊंगा इसके छाल के फाइदों के पारें बताऊंगा कि यह कदम हमारे लिए कितना फाइदे मंद हैं मगर दोस्तों फाइदा जानने से पहले हम इस कदम पेड़ को ठीक से देखकर पहिचान ले कि यह पेड़ कैसा होता है तो हां दोस्तों इसके पत्ते जो है कुछ इस तरह से होते हैं जिस तरह से आप देख रहे हैं और इसके फल गोल गोल जो कि आप देख रहे हो यह फल जब पाट जाने के बाद पिला हो जाता है दोस्तों जब तो घढ़ रहता है तो खाने में स्वाद में enforced लगता है ॉर जब पक जाता है तो खटा मिठा लगता है पेड़ हमाकार को होता हैं पिर भी कम से क गदम 30-40 फूट तक उचा होता ही होता है और दोस्टों यह नियुक्त को पेड़ बड़ा ही छाएदार होता है क्योंकि इसके पथे जो यह बदाम के पथो से मिलते जुलते होते हैं तो चलो दोस्तों मैं उमीद करता हूँ आप इस कदम पेड़ को देखकर पहचान चुके होंगे तो आओ चलो अब इसके फाइदों को बारे में जाने कि यह कदम हमारे सरीर के किन किन बीमारी उठीक कर सकता है तो दोस्तों सबसे पहला फाइदा मैं आपको यह बता दूँ कि यह कदम एक बल वर्दक सकती वर्दक फल है इसके सेवन से सरीर का बल बरता है अगर किसी को उल्टी जैसा मैसूस होता हो या फिर उल्टी हो रहा हो तो आप इस पकके-पके कदम के फल को मसल कर रगड कर चटनी बना लीजिये और करीबन दस ग्राम चटनी में दस ग्राम सहद मिलाकर होनी मिलाकर उन रोगी को पिलाए खिलाए जिनको उल्टी मैसूस होता हो या उल्टी हो रही हो तो दोस्तों सहद और कदम के सेवन से उल्टी रुख जाती है दोस्तों अगर किसी का बाल जड़ता हो उड़ता हो तो आप इस कदम के पत्तों को कारा बना कर बाल के जड़ को धोईए तो बाल का जड़ मजबूत होता है दोस्तों अगर दात में दर्द होता हो मसूरे सूजन दार हो गए हो या दातों से पीप मवाद निकलता हो तो आप इस कदम के छाल का कारा बना कर उससे कुल्ला कीजिए तो आपके दातों के अंदर होने वाला दर्द जो है दूर हो जाएगा दोस्तों अगर किसी के पेट में दर्द होता हो या बार बार पैखाना जाने का मन करता हो या पेचिस रोग हो अतीसार रोग हो तो आप इस कदम के डंटलों के छाल को निकाल कर पीस कर उसमें से रस निकाल लीजिए दस एमल और एक गिलाज चावल का बना हुआ अमार में डाल दीजिए डालने के बाद चला दीजिए और चला कर उस रोगी पिलाए जिनको बार बार टोईलेट जाना पड़ता हो या पेचिस रोग हो और और इसे अगर बेतर करना चाहते हैं तो मान के अंदर एक नीबू का रस निचोड़ दीजिए और एक चमच कदम के पत्तों का रस डाल कर पिलाए तो और भी जल्दी फाइदा होगा दोस्तों या कदम का फल पित को कंट्रोल करता है वात को कंट्रोल करता है कप को थोड़ा बढ़ाने का काम करता है इसलिए अधिक मात्राम इसके सेवन से गले में कब भी हो सकता है और इसका स्वाद खटा होता है इसल तो पके हुए कदम के फल को सेवन से पेट के अंदर का acidity भी दूर होता है अगर काला नमक मिला कर खाया जाए। दोस्तों है अगर किसी का घाव जल्दी सूख नहीं रहा है पानी फेक रहा है गाव में पके हुए कदम के फल को मसल कर बराबर मात्रब, महलदी और सहद मिला कर उस घाव कूपर अगर लेप करते हैं तो वह घाव सूखने लगता है और अगर सहद नहीं मिलाना चाहते तो देशी गाय के घी में सान लीजिए मलहम बना लीजिए उस मलहम को घाव कूपर लगाए तो वह घाव सूख जाता है दोस्तों अगर किसी के ह पेर में घुटनों में दर्द होता हो कदम की शाल ले लिजिए करीवन 500 ग्राम और 500 ग्राम सेधा नमक और 500 ग्राम सहीजन कच्छाल सब को मिलाकर 4 लीटर पानी में डालकर पकाईए कारह बनाएए उस पानी में छोटा सा सूती का कपड़ा डालकर दर्द के अस्थान को करते हुए कडम के फल में नमक मि्र्चा मिलाकर चटनी बनाकर लोग सेवन करते हैं इसके सेवन से भूख बढ़ता है खाया पिया तुरंत के तुरंत हजम हो जाता है दोस्तों अगर किसी को खासी हो तो आप इस कदम के फल को आग में भून कर भूने हुए कदम के फल को धीरे-धीरे नमक लगा कर चूस चूस कर सेवन कीजिये खाइए तो खासी रोग सांत होने लगता है तो दोस्तों इस तरह से यह कदम एक अद्भूत चमतकारी जड़ी बूटी है लेकिन जो लोग नहीं जानते हैं तो इसे मात्रेक जंगली फल समझते हैं अईसे भी जंगली फल ही है जंगलों को बीच में पैदा होता है लेकिन बहुत से लोग अपने घर आंगन में गाडन में लगा लेते हैं इसलिए यह पेड आज का सहरों भी आ चुका है लेकिन यह जंगली फल है और हाँ दोस्तों आखों में किसी भी तरीके प्रोब्लम हो त इस कदम के पत्ते चाल का बनाकर अगर आखों को ढोते हैं तो और अगर चाल को पीस कर प्रेष्ट बनाकर आखों चारों तरफ लेप करते हैं लगाते हैं तो भी आपको आखों का बीमारी सराहत मिलेगा और दोस्तों, अगर किसी की मुँ में छाले हो, तो भी आप कदम के पत्तों का काड़ा बना कर कुली करते हैं, या फिर घरारा करते हैं, तो मुँ की अंदर छाले जो हैं, वह ठीक हो जाते हैं दोस्तों फेसाब की सभी समस्याओं में कदम का फल यानि पके हुए फल के सेवन करना बड़ा ही उचीत होता है फाइदे मंद होता है और दोस्तों अगर किसी को तकलीफ अधिक हो फेसाब के समस्याओं अधिक हो तो आप विदारी कंद कदम का ज्छाल तथा ताण का फल सब को पीश कर पेष्ट बना लीजिए और फिर आप दूद या घी के साथ सेवन कीजिए तो फेशाब की समस्याइं दूर होने लगेंगे इतना फाइदे मंद होता है दोस्तों या कदम और हां दोस्तों इस कदम पेड को अलग-अलग भासाओं में अलग-अलग नामोस भी जाने जाते हैं जैसे कि संस्कृत में नीप कहते हैं प्रिंक कहते हैं कदम कहते हैं बित्पुस्प कहते हैं हली पी कहते हैं इतने नाम तो इसके संस्कृत में हैं और हिंदी में इसे कदम क वे कंदावलि का गुजराती में गदं कुछ नाम जाने जाते हैं इसके आप इसे किस भासाम किस माम किस झानते हमें कोमेंट करके में जरूर बताइएगा तो दोस्तों इस देडिया भासा है उतने सारे इस पेड का नाम है तो चलो दोस्तों इस महात्पुर जानकारी को हम इस हमाप्त करते हैं अगर हमारी जानकारी लाबदायक हो फाइदे मंद हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए सेर कीजिए सब्क्राइब कीजिए नमस्कार दोस्तों पहाड़ी कि आर भासा है इसमा मोझ प्हाज़ी कीजिए रभी जानकारी जानकारी कीजिए cooking लेगство तोस्तों इड़ादाथ